नमस्कार, आप सभी को हिंदी विभाग की ओर से आप सभी का स्वागत है। आज हम आधुनिक तीसरी वाली कविता पढ़ रहे हैं। तीसरी वाली कविता में कविता का नाम है kayar mat ban। इसके कवि हैं नरेंद्र शर्मा। एक शब्द या वाक्यांश में या व्याख्या में उत्तर लिखिए। ये एक अंक के प्रश्न हैं, यानी वन मार्क्स के क्वेश्चन आंसर हैं। कवि नरेंद्र शर्मा क्या ना बनने का ना बनने का आंसर बुजदिल। रोकता है। शर्मा मनुष्य को किसके बल पर जीतने को कहते हैं? कवि नरेंद्र शर्मा मनुष्य को प्रेम के बल पर जीतने को कहते हैं। मेन आंसर प्रेम। कवि नरेंद्र शर्मा के अनुसार प्रतिहिंसा क्या है? उत्तर, कवि नरेंद्र शर्मा के अनुसार प्रतिहिंसा दुर्बलता है। मेन आंसर दुर्बलता। सिक्स्थ मंथ, छठा प्रश्न, कवि नरेंद्र शर्मा ने किसे अधिक अपमान कहा है? उत्तर, कवि नरेंद्र शर्मा ने कायरता को अधिक अपमान कहा है। कायरता मेन आंसर। सातवां प्रश्न, सेवेंथ क्वेश्चन, कवि नरेंद्र शर्मा किसके सामने आत्मसमर्पण न करने के लिए कहते हैं? कवि नरे उत्तर, कवि नरेंद्र शर्मा दुष्टों के सामने आत्मसमर्पण न करने के लिए कहते हैं। मेन आंसर दुष्ट के सामने। ये आपके लिए एक अंक वाले हो गए। अब आपको चार अंक वाले प्रश्न, इसको sasandarbh कहते हैं। sasandarbh भाव स्पष्ट कीजिए। चार अंक वाले प्रश्न हैं। कुछ भी बन बस kayar mat ban, ठोकर मार पटक मत माथा, तेरी राह रोह के रोते रोकते पहन, कुछ भी बन बस kayar mat ban।
उत्तर, आपको sasandarbh में तीन स्टेप लेना है, जैसे प्रसंग, भावार्थ और विशेषता। प्रसंग में उत्तर में उपयुक्त पंक्तियाँ हमारी हिंदी पाठ्य पुस्तक साहित्य गौरव में संकलित कविता kayar mat ban से उदित है। इसके रचयिता है नरेंद्र शर्मा। इसमें तीन बातें आकर है, एक पुस्तक का नाम, दूसरा कविता का नाम, पुस्तक का नाम साहित्य गौरव, दूसरा kayar mat ban कविता का नाम, तीसरा कवि का नाम है नरेंद्र शर्मा। ये आपके लिए एक अंक मिलता है। जो आपको प्रश्न यानी चार लाइन के मनुष्य चाहे है। कवि कह रहे हैं कि मनुष्य को बाधाओं को देखकर अपना माथा नहीं पटकना चाहिए, अपितु बाधाओं को ठोकर मारकर आगे बढ़ना चाहिए। कवि कहते हैं कि मनुष्य के रास्ते में बार-बार पत्थर आएंगे, लेकिन मनुष्य को इस इन पत्थरों को ठोकर मारकर आगे बढ़ते जाना चाहिए। मनुष्य कुछ भी बन जाए, बस उसे कायर नहीं बनना चाहिए, क्योंकि कायरता मनुष्य को पतन के रास्ते पर ले जाती है। अब यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि व्यक्ति के जीवन में जब मनुष्य के रूप में जन्म लेकर है तो उसमें यानी सबसे अच्छा बल के साथ उसकी मस्तिष्क और उसमें एक तरह से शक्ति होनी चाहिए, मन की शक्ति, आत्मा की शक्ति, और वह खुद पर कॉन्फिडेंस रखना चाहिए, ओवर कॉन्फिडेंस नहीं रखना चाहिए। अगर वो व्यक्ति कावर्ड, कावर्ड यानी कायर को कावर्ड बोलते हैं, बुज़दिल होता है, डरपोक होता है, तो वो उसे कोई भी व्यक्ति उसको झुका सकता है और उसके जीवन में बहुत सी चीज़ें अनहोनी हो सकती हैं, क्योंकि कायरता सबसे बड़ा अभिशाप है। क्योंकि अगर व्यक्ति कायर बनता है, बुज़दिल बनता है, तो उस समय उसका जीवन में कभी भी अभिशाप की तरह होता है, क्योंकि उसे आशीर्वाद रहने पर भी अभिशाप ही होता है, क्योंकि वो व्यक्ति कायर होता है।
कवि कह रहे हैं कि मनुष्य को बाधाओं को देखकर अपना माथा नहीं पटकना चाहिए, अपितु बाधाओं को ठोकर मारकर आगे बढ़ना ही चाहिए। अब कवि कह रहे हैं कि मनुष्य के जीवन में बहुत सी संकटें आती हैं, दुर्बलता आती है, दुख आता है, बहुत से कष्ट आता है। कभी अपने ओर से, कभी अपने घर परिवार से, कभी आस पास पड़ोस से, कभी दोस्तों से, किसी ना किसी से, कोई ना कोई व्यक्ति से कभी ना कभी व्यक्ति के जीवन में बाधाएँ आती हैं। पर बाधाएँ आने पर हम लोगों को उससे डर कर, यानी मेरी लक ऐसी हो गई, मेरे इसमें मेरे माथे पर ऐसा लिखा होगा, मेरा नसीब करके व्यक्ति को अपने माथा पटक कर रोना नहीं है। उस सिचुएशन को हैंडल करना ही उस व्यक्ति का अनुभव होना चाहिए। जब तक व्यक्ति वो सारे, यानी जिस तरह से सिचुएशन को हैंडल नहीं करेगा, उसे जीने का एक्सपीरियंस ही नहीं मिल सकता करके यहाँ पर कवि कह रहे हैं, अगर आप रोते रहेंगे, माथा पटकते रहेंगे, आपकी विधि ऐसी ही होगी करके कहेंगे तो व्यक्ति हमें बहुत सा दुख पहुँचा सकते हैं, पर हमें उनका सामना करने पर व्यक्ति को, आगे वाले को भय होने लगता है। कवि कहते हैं कि मनुष्य से के रास्ते में बार बार पत्थर आएँगे, लेकिन मनुष्य को इन पत्थरों को ठोकर मारकर ही आगे बढ़ना, बढ़ते जाना चाहिए। कवि कह रहे हैं कि आपके जैसे रास्ता होता है, वहाँ पर बहुत से पत्थर आते रहते हैं, यानी आपके जीवन में बहुत से लोग सुख की जगह दुख बहुत देते हैं, उल्लास आनंद की जगह बहुत सी पीड़ा देते हैं। तो ऐसे वाले लोग रास्ते में पत्थर आने होते हैं, ठोकर लगती है, बहुत सा दर्द। आप अपने सीमा पर पहुँच सकोगे, आप अपनी मंजिल पा सकोगे करके यहाँ पर नरेंद्र शर्मा जी कह रहे हैं। मनुष्य कुछ भी बन जाए, बस उसे कायर नहीं बनना चाहिए, क्योंकि कायरता मनुष्य को पतन के रास्ते पर ले जाती है। तो यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि अगर व्यक्ति के kayar बन जाता है, कावर्ड बनता है, बुज़दिल बन जाता है, तो उसे जिस तरह से एक सूखा पत्ता जो हवा के झोंके से जिस तरह से उड़ता रहता है, उस तरह से व्यक्ति को कोई ना कोई उसी तरह घुमाएगा, जैसे एक सूखा हुआ पत्ते को पवन यानी पतन जिस तरह से हवा या तूफान लेकर उड़ती है, उसी तरह व्यक्ति के लिए कायरता वैसे ही लेकर जाएगी करके यहाँ पर कवि नरेंद्र शर्मा ने कहा है। आज ये पहला वाला sasandarbh और चारवा एक अंक वाले सात प्रश्न और चार अंक वाला एक sasandarbh दिया गया है। ध्यान से पढ़ें। शुभ हो। नमस्कार, धन्यवाद।